हैदरबादी गन पाउडर की रेसिपी आज में आपके साथ शेयर करूंगी जो कि वहां का बहुत ही पॉपुलर है आंधरा स्पेशल रेसिपी है और ये जो रेसिपी है फ्रेंट ये हर घर में जरूर होना चाहिए जो भी साउथिनियन फूट के लवर्स हैं डोसा या इडली पसंद करते हैं उत्पम पसंद करते हैं तो उनको ये मसाला घर में बना कर जरूर रखना चाहिए और मेरी किचिन में तो ये हमेशा वेल बेल होता है मैं इसको बनाती रहती हूँ आज भी मैंने ये recipe बनाई थी, gun powder घर में बनाया था, तो सोचा क्यों ना मैं बना रही हूँ, सासाथ आपको भी दिखा दूँ और ये recipe शेयर करूँ तो perfect gun powder आप कैसे घर में बना सकते हैं, इडली, डोसा, उत्पम, सबजी, रोटी, दाल, चावल, किसी की उपर भी आप डाल कर खा सकते हैं, आपकी सबजी, दाल, सभी चीज़ का स्वात 100% बढ़ जाएगा, कई गुना बढ़ जाएगा तो किस तरह से घर में बनाना है, homemade gun powder आईए शुरू करते हैं, recipe इसके लिए सबसे पहले एक कढ़ाई ले ले, heavy bottom की कढ़ाई लेकर उसमें डाले, 4 टेबल स्पून के करीब चने की डाल, 2 टेबल स्पून उरत की डाल डालेंगे, बिना चिलके वाली डाली है मैंने एक चमच इसमें साबुच जीरा एड़ करेंगे, कच्चा जीरा डाला है, आदी चमच इसमें मेथी दाना एड़ करेंगे, जिसको की fenugreek seeds भी बोलते हैं, 4-5 सूखी लाल मिर्चे डाली हैं, और एक चमच मैंने यहाँ पर साबुच काली मिर्च के डाले हैं, एक चमच इसम मैंने पहले से निकाल कर रखे हुए हैं, और यह Emily को थोड़ा सा हाथों से तोड़कर इस तरह से अलग-अलग करके हम इसमें डाल देंगे, और बेसिकरी कुछ चीजें हम इसमें और एड़ करने वाले हैं, उसके बाद में हम सारे मसालों को धीमी आज पर भूनेंगे, लग तो यहां पर सारे खड़े मसाले जो भी डालने थे हमने डाल दियें, जिनको भी हमें रोस्ट करना था, पर अभी आप कहीं मत जाईएगा, क्योंकि इसमें कुछ चीजें अभी एड़ करना और बाकी है, जो लास्ट में हम एड़ करेंगे, जिसका इसका कलर, इसका फ्लेव हुन जाएगी, तो क्रंची हो जाएगी, क्रिस्पी हो जाएगी, इस तरह से करीपता भी देखिए, क्रिस्पी हो चुका है, साती इमली में जो भी मौश्यर होगा, पानी होगा तो पूरा उड़ जाएगा, लहसुन में भी जितना भी मौश्यर होगा, पूरा उड़ जाए बहुत ही जबरदस्त बनती है अगर आप कोई भी रेसिपी बनाएंगे इससे तो अब देखिए मैंने सारे मसालों को ग्रैंडिंग जार में डाल दिया एक चौथाई चमच के करी मैंने इसमें हिंग डाल दी हिंग का फ्लेवर बहुत बढ़िया आता है अब लास्ट में इसमें मैंट करेंगे इसको कलर देने के लिए कश्मीरी मिर्च पाउडर बिलकुल ओप्शनल है डालना यानि की अगर आपको नहीं डालना है तो आप नहीं भी डाले तब भी चलेगा पर अगर आपको बिलकुल मार्केट जैसा बाजार जैसा कलर चाहिए एक्चुली देखिए जो चीज हमें देखने में सुन्दर लगती है वो खाने में भी उसका मज़ा अलगी आता है तो कहा जाता है ना पहले आँखे खाती हैं तो देखिए यहां पर मैंने वन टेबल स्पून के करीब इसमें कश्मीरी मिर्च डाल दी जो की बिलकुल तीक ही नहीं होगी पर हमारे मसाले को बहुत बढ़िया लाल लाल कलर देगी और मसाला हलका गरम है तो इसमें ही मैंने वन टेबल स्पून के करीब नमक भी डाल दिया वन से टू टेबल स्पून इसमें लाल दीजिए님이 नमक हमें तू टेबल स्पून डाला है और इस तरह से ढख लग लगाकर पल्स करते हुए सबी को हमने पीस लिया है तो यहां पर हमारा gun powder बनकर बिल्कुल तियार हो चुका है और जो सुखी लाल मिर्चे हमने इसमें यूज की थी तो उसकी quantity अपने हिसाब से आप चाहे तो बढ़ा भी सकते हैं या फिर आप decrease भी कर सकते हैं घटा भी सकते हैं अगर आपको कम थीखा पसंद है तो आप इसमें लाल मिर्चे सुखी लाल मिर्चे कम भी डाल सकते हैं तो हमारा यहां पर हैदराबादी मसाला बनकर तियार एक gun powder बहुत ही बढ़िया बनाएं आप इसके उपर इससे आप स्पोर्ट इडली बना सकते हैं आप मसाला इडली बना रहें तब भी आप डालिए मैसूर मसाला ड के स्टा आता है बिंडी की सबजी पर भी यह मसाला बहुत बढ़िया लगता है तो इस तरह से घर में आप एक्सपेरिमेंट करते रहें इस मसाले को आप डिफरेंट डिफरेंट चीजों में डाल सकते हैं बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है और मैं एक्सपेरिमेंट करती में नहीं रखना है तो बहुत ही बड़ी है रेसिपी है जबरदस्त है मस्त है ट्राइ जरूर कीजिए और फीडबेक जरूर दीजेगा थैंक यू सो मच फॉर वाचिंग बाई